फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे मटका malai kulfi जो हमने leftover मावे से बनाई है फ्रेंड्स। और जब भी आपके घर में leftover mava हो या बर्फ़ी हो, तब भी आप इसे बना सकते हैं। ओनली लगते हैं 5 मिनट्स और बनाना सो easy और खाने में सो डिलीशियस। एक बार आपने इसे बनाकर ट्राई कर लिया ना, तो आप इसे जब भी कोई गेस्ट आएगा, कोई रिलेटिव्स आएगा ना, तो उसके सामने आप सर्व करेंगे ना, तो कहे बिना नहीं रह पाएँगे कि आपने बनाना कहाँ से सीखा। तो कह दीजिएगा Garima Shah Kitchen. तो आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा टेक्सचर आया है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं और सर्व करने में इतनी अट्रैक्टिव लग रही है ना कि मज़ा आएगा आपको खिलाने में और खाने में मज़ा आएगा आपके गेस्ट को। तो फटाफट से चलिए और बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने कढ़ाई को गैस पर रख दिया है और उसमें फुल फैट क्रीम वाला 2 कप मिल्क डाल दिया है। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर हमने गैस को ऑन कर दिया है और गैस की फ्लेम को मीडियम और हाई फ्लेम पर सेट कर दिया है। अब इसे हम रेगुलरली चलाते जाएँगे। रेगुलरली चलाते जाने से कहीं से भी चिपकेगा नहीं। अगर ये कहीं से भी चिपक गया तो टेस्ट थोड़ा डिफरेंट हो सकता है। तो आप इसे रेगुलरली चलाते जाइए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पर केसर के धागे डाल रही हूँ। तो यहाँ पर हमने जो केसर लिया है ना, उसको हम गर्म दूध में भिगो देंगे, मतलब थोड़े 5-10 मिनट के लिए भिगो देंगे ना, तो ये अच्छे से कलर छोड़ देगा। वहाँ गर्म दूध यहाँ पर हमने डाल दिया है। अब इसको चम्मच से अच्छे से मिक्स करके प्रेस करके साइड में रख देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध में उबाल आ गया है और जो हमने leftover mava लिया था, तो ये ड्राई mava नहीं है, थोड़ा सा गीला mava ही है। अगर सूख जाए तो अच्छे से आप उसको फोड़ लीजिए, मतलब टुकड़े टुकड़े कर लीजिए। और यहाँ पर हमने 2 इलायची ली है। 2 इलायची को हमने इंस्टेंट ही क्रश करके डाला है। इंस्टेंट क्रश करने से खुशबू बहुत शानदार आती है। और यहाँ पर हमने भीगी हुई केसर भी डाल दी है और साथ ही में यहाँ पर जो mava लिया है वो भी डाल देंगे। मावे को दूध में अच्छे से मिक्स करते हुए चलाते जाएँगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है और इसे हम रेगुलरली चलाते जा रहे हैं और साइड से जो malai जम रही है ना, उसे भी उतारते जा रहे हैं। और यहाँ पर टेस्ट अकॉर्डिंग स्वीटनेस के लिए हम 2 टेबल स्पून शुगर डाल देंगे। शुगर की क्वांटिटी को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आप शुगर नहीं डालना चाहते तो विदाउट शुगर भी इसे बना सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध की क्वांटिटी यहाँ पर धीरे-धीरे कम होती जा रही है। हमें दूध को थोड़ा रिड्यूस करना है और साथ ही में यहाँ पर हम कटे हुए पिस्ता डाल देंगे 1 स्पून। आप चाहें तो कोई सा भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। पर एक बात और फ्रेंड्स, अगर आप केसर नहीं डालना चाहते तो उसकी जगह येलो food कलर भी डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट अच्छा आएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध की और मावे की क्वांटिटी कम होती जा रही है। तो यहाँ पर हमें जो साइड में जो malai जम रही है ना, उसे भी उतारते जा रहे हैं। तो साथ ही में खुशबू के लिए और टेस्ट के लिए मैं इसमें केवड़ा एसेंस डाल रही हूँ। मैंने 7 से 8 बूंदें डाली है केवड़ा एसेंस की। और इस स्टेज पर हम गैस को ऑफ कर देंगे। कढ़ाई अभी भी गर्म है तो इसी में इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। हलवाई स्टाइल और Market style बनाने के लिए मैंने इसे डाला है और इससे टेस्ट बहुत ही शानदार आता है फ्रेंड्स। तो एक बार आप लेकर आएँगे और ट्राई करेंगे ना, तो तभी आपको पता चलेगा कि इसका क्या रीज़न है हमें डालने का। बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा।
पर हमने kulfi मिक्सचर को एकदम ठंडा कर लिया है। ठंडा होने के बाद ही इसे हमने मिक्सचर जार में डाल दिया है और मिक्सचर जार में डालने के बाद इसे हमें अच्छे से स्मूथी सा पेस्ट बनाना है फ्रेंड्स। स्मूथी पेस्ट से ही बहुत ही डिलीशियस लगेगी फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हमने जो kulfi मोल्ड लिए हैं ये आपको मार्केट में ईजिली मिल जाएंगे। अगर आपके पास kulfi मोल्ड नहीं हो ना तो आप पेपर कप में भी जमा सकते हैं और वो भी नहीं हो तो आप स्टील के ग्लास में भी इसे जमा सकते हैं। पर आप देख सकते हैं कितना स्मूथ पेस्ट बना है और सारी kulfi मिक्सचर को हमने मोल्ड में फिल कर लिया है। अब हम एक लेंगे फॉइल पेपर। फॉइल पेपर लेने के बाद इससे हम इसे अच्छे से रैप कर देंगे। रैप करने के बाद स्टिक लगाएंगे और एकदम कट लगा के स्टिक लगा देंगे। जिस तरह से मार्केट में मिलती है ना उसी प्रोसेस से हमें इसे बनाया है और फ्रेंड्स बहुत ही tasty और बहुत ही डिलीशियस बनने वाली है ये। यहाँ पर आप देख सकते हैं मोल्ड में हमने स्टिक लगा दी है और आप homemade जो बनाएंगे ना आइसक्रीम उसकी बात ही कुछ और होती है। Because क्यों जो हमने अपने हाथों से बनाते हैं ना उसकी आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कितनी खुशी होती है सर्व करने में। ऐसे सात घंटे के लिए हमने इसको फ्रीज़र में रख दिया था फ्रेंड्स और आप देख सकते हैं एकदम आइस आ चुकी है सारी kulfi में। Kulfi मोल्ड भी जम चुके हैं और कप पर भी आइस आ गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमने फॉइल पेपर लगाया था ना उससे अंदर नहीं गई होगी आइस, तो इसको इसलिए ही रैप करते हैं। उसका लॉजिक भी यही होता है कि अंदर बिल्कुल भी आइस ना जाए। यहाँ पर हम एक एक को ओपन करेंगे और टेस्ट करेंगे। टेस्ट में सो डिलीशियस है। और इसे थोड़ा सी हाथों की हीट देनी है, थोड़ी सी हाथों की एक्सरसाइज करनी है। हाथों की एक्सरसाइज करने से ईजिली फ्रेंड्स फटाफट से निकल जाएगी। और यहाँ पर हमने देख सकते हैं पेपर कप में भी शानदार वाली आइसक्रीम बनी है, तो इसे हम भी निकाल लेते हैं। इसे भी बिल्कुल भी आपको प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है, ईजिली निकल जाएगी। अगर आपको लगता है कि ईजिली नहीं निकल रही है तो आप थोड़ा से कप में पानी डालकर इस तरह से भी निकाल सकते हैं फ्रेंड्स। तो हमने यहाँ पर थोड़ा सा डिप कर दिया है पानी में और हटा दिया है पानी को और ये हम इसे निकालेंगे मोल्ड से। तो मोल्ड से देखते हैं निकलने के बाद क्या टेक्सचर आया है। Wow, super delicious ice cream ready हो चुकी है खाने के लिए और क्या टेक्सचर आया है। तो यहाँ पर हमने देखा कितना आसान है इसे बनाना। जब भी घर में leftover mava या बर्फ़ी होना तो उस टाइम इस आइसक्रीम को बना सकते हैं और नहीं होना तो mava परचेस करके भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ, जब भी घर में mava हो ना तो उसे बिल्कुल भी मत फेंकिए और इस तरह से आइसक्रीम बनाइए। Mava खाने में बच्चे हिचकिचाते हैं बट आइसक्रीम वो फटाफट से खाएंगे। लास्ट में इसे हम पिस्ता से गार्निश करेंगे। वाओ, पिस्ता से गार्निश करने के बाद तो इसकी लुकिंग और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो गई है। तो फटाफट से बनाइए और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर कीजिए और चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिए। See you soon with new recipes and bye.